Akashwani भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने सुझाव दिया है कि एक बार इस्तेमाल होने वाली प्लास्टिक पर रोक लगाने का सामूहिक फैसला करने के बारे में सदन में विशेष चर्चा होनी चाहिए। उन्होंने आज प्रश्नकाल में सुझाव देते हुए कहा कि इस बारे में सामूहिक फैसला हो जाने से देश के सभी 130 करोड़ लोगों को फायदा होगा। सदस्यों ने अध्यक्ष के सुझाव का स्वागत किया और चर्चा कराने पर सहमति जताई। रायसेन के सांची में संस्कृति विभाग द्वारा कल से दो दिवसीय महाबोधि महोत्सव शुरू हो रहा है। कलाओं में बौद्ध विचार पर एकाग्र इस महाबोधि महोत्सव के प्रथम दिन कल सुरेखा कामले के बुद्ध वंदना और गीत से महोत्सव की शुरुआत होगी। इसी दिन जापान के कलाकार माय मिचियो यसुदा द्वारा लोक संगीत की प्रस्तुति होगी। साथ ही जातक कथा, स्वर्णमृग, एकाग्र नाट्य प्रस्तुति और नृत्य नाटिका आम्रपाली की प्रस्तुति दी जाएगी। वहीं महोत्सव के दूसरे दिन 24 नवंबर को श्रीलंका की लोक नृत्य नृत्य नाटिका यशोधरा भुवनेश्वर से आए अशोक कुमार घोषाल और साथी प्रस्तुत करेंगे। इसके अलावा बौद्ध विचार एकाग्र नाटिका शून्यता का मंचन होगा। 24 नवंबर को ही श्रीलंका महाबोधि सोसाइटी द्वारा एक दिनी बौद्ध मेले का आयोजन किया गया है। Indore के पास देपालपुर पंचायत सचिव योगेश दुबे के घर लोकायुक्त पुलिस ने छापामार कार्रवाई की है। इनके खिलाफ काफी समय से आय से अधिक संपत्ति मामले में शिकायतें आ रही थीं। लोकायुक्त की टीम ग्राम पंचायत अत्याना स्थित उनके निवास से चल अचल संपत्ति की जानकारियाँ जुटा रही है। भोपाल के ईटखेड़ी में बहत्तरवां आलमी तब्लीगी इज्तिमा आज सुबह फजर की नमाज के साथ शुरू हुआ। 25 नवंबर तक चलने वाले इस आयोजन के लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। सुरक्षा व्यवस्था में करीब चार हजार अधिकारी और कर्मचारी तैनात हैं, जिनमें जिला पुलिस बल, एसएएफ, एसटीएफ शामिल हैं। इस तब्लीगी इज्तिमा में देश विदेश की मुस्लिम जमातें हिस्सा लेती हैं और इस दौरान इस्लामिक विद्वान अपनी तकरीरें पेश करते हैं। पेश है एक रिपोर्ट।
दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक आयोजनों में से एक आलमी तबलीगी इज्तिमा की सबसे प्रमुख खासियत यह है कि इसकी कोई राजनीतिक संबद्धता नहीं है। यह दुनिया भर के मुसलमानों को अहम धार्मिक आध्यात्मिक संदेश देने का माध्यम है। बताया जाता है कि इज्तिमा की शुरुआत नवाबों के दौर में हुई थी और अब यह दुनिया भर में भोपाल की पहचान बन गया है। पहला आलमी तबलीगी इज्तिमा 1944 में भोपाल में ही हुआ था और तब इसमें केवल 14 लोग शामिल हुए थे। अब यह संख्या बढ़कर लाखों में पहुंच गई है।
इस आयोजन में भाग लेने के लिए रूस, फ्रांस, इंडोनेशिया, मलेशिया, इराक और सऊदी अरब सहित दुनिया भर के कई देशों के हजारों लोग भोपाल पहुँच गए हैं। संजीव शर्मा, Akashwani समाचार, भोपाल।
इज्तिमा में पहली बार मोबाइल ऐप और क्यूआर कोड का इस्तेमाल किया जा रहा है। इस ऐप के माध्यम से जरूरतमंद व्यक्ति नमाज स्थल, वुजू स्थल, पानी, शौचालय, अस्पताल, पार्किंग, कंट्रोल रूम की जानकारी के साथ हेल्प डेस्क से सहायता भी प्राप्त कर सकेंगे। शिवपुरी में आठ जनवरी को आर्मी भर्ती का आयोजन होगा। इसमें जिले के पात्र युवा शामिल हो सकें, इसके लिए विकासखंडों में विशेष प्रशिक्षण और फिटनेस शिविर का आयोजन किया जा रहा है। संभागीय खेल और युवा कल्याण अधिकारी एम के धौलपुरिया ने बताया है कि ये शिविर 25 नवंबर को सभी विकासखंडों में लगेंगे।
शिक्षा विभाग, पुलिस विभाग और पैरामिलिट्री फोर्स के माध्यम से हम हर ब्लॉक में हर युवा के लिए जिन्होंने ऑनलाइन आवेदन पुलिस फोर्स के लिए किया, उन्हें हम एक बेसिक ट्रेनिंग देंगे, उनका स्क्रीन टेस्ट भी लेंगे और कैसे उनको प्रायोगिक परीक्षा में, लिखित परीक्षा में बैठना है, इसका प्रशिक्षण शिविर वहां पर लगा रहे हैं। फिटनेस टेस्ट भी हम देंगे।
महात्मा गांधी की 150वीं जयंती वर्ष के मौके पर बापू की प्रदेश यात्राओं पर आधारित हमारी विशेष श्रृंखला madhyapradesh में महात्मा के सातवें अंक में कल आप सुनेंगे बापू के Jabalpur प्रवास के संस्मरण। इस श्रृंखला का प्रसारण हर शनिवार को किया जाता है, जो 30 जनवरी को महात्मा गांधी की पुण्यतिथि तक जारी रहेगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। धार जिले में फड़की संगीत समारोह के दूसरे दिन आज उज्जैन की कथक नृत्यांगना माधुरी कोडापे और धार के आंचल सचान कथक की प्रस्तुति देंगी। सरकारी स्कूलों में सार्थक बदलाव की कहानियों में टीकमगढ़ से तीन स्कूलों के शिक्षकों की कहानियों का चयन हुआ है। कल भोपाल के आईकफ आश्रम में वे अपनी कहानियाँ सुनाएँगे। इस बुलेटिन में इतना ही। Akashwani भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए शाम सात बजकर दस मिनट पर। नमस्कार।